देखिए, हम स्वागत करते हैं, कांग्रेस को भी ऑफर दे रहा है, आरजेडी को भी स्वागत करते हैं। देखिए, इससे सिद्ध होता है कि चिराग पासवान की ताकत, कैसे बेरोजगारों को, नौजवानों को रोजगार मिले, कैसे शिक्षा स्वास्थ्य व्यवस्था दुरुस्त हो, कैसे किसानों को यहाँ पर सम्मान मिले, बहुत सारा विजन है, कैसे बिहार सर्वश्रेष्ठ राज्य का दर्जा प्राप्त करे। सभी पार्टियों ने हमको ऑफर दिया है, तो हम इसको बुरा नहीं मानते हैं।
हाजीपुर लड़ेंगे ना?
हाजीपुर कितनी बार मेरे नेता बोल चुके हैं, हाजीपुर मेरा है, मेरा था, मेरा है, मेरा रहेगा।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Live Cities को। मेरा नाम अभिषेक है। चिराग पासवान की 10 मार्च को वैशाली लोकसभा में एक बड़ी रैली होने वाली है, जन आशीर्वाद यात्रा रैली है और हमारे साथ बातचीत करने के लिए प्रदेश अध्यक्ष हैं। बड़ा कार्यक्रम है, बड़ा आयोजन है, इस दिन कुछ ऐलान भी होने वाला है क्या?
नहीं, नहीं, अब हमको लगता है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष रहेंगे तो कुछ ऐलान हो भी सकता है। और हम लोग साहेबगंज में एक बड़ा कार्यक्रम रखे हैं और सभी पार्टी के, हमारी पूरी पार्टी उस पर लगी हुई है, सभी हमारे प्रदेश के सभी नेता लगे हुए हैं और लगभग वो कार्यक्रम होगा। मान लीजिए अब तो ऐलान होने वाला समय आ ही गया है, कब ऐलान होगा ये तो कोई निश्चित है। हमको लग रहा है दो चार दिन में सब कुछ क्लियर हो जाएगा, तो ऐलान एकदम क्लियर हो जाएगा।
क्लियर हो जाएगा, कल Amit Shah ने बुलाया है, ऐसी अटकलें हैं।
अभी तो आपके माध्यम से हम सुन रहे हैं, अच्छी बात है।
चिराग पासवान जी को बुलाया है सीट शेयरिंग को लेकर।
स्वाभाविक रूप से है कि अब गठबंधन के आखिरी, हमको लग रहा है कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट लगने वाला है, तो सीट शेयरिंग के ऊपर आखिरी मुहर तो अब लगेगी, तो बुलाए होंगे जरूर रूप से, हमको लगता है कि बुलाए होंगे। आपका अब आप एक चीज़ मैं बता दूं, 2020 में जब हम लोग एनडीए में अलग हुए थे, उसके बाद जब हम एनडीए में गए तो उस समय हमारी बात लगभग हो चुकी थी कि हम इतना इतना मेरी परंपरागत सीटें हैं उस पर हम चुनाव लड़ेंगे।
कितनी सीटों पर मांग है?
और हमारी जो हम संस्थापक श्रद्धेय रामविलास पासवान जी के राज्यसभा खाली हुई थी, इतनी हम लोग मांग किए थे, इतना हमारा मांग क्या किए थे, 14 में 7 सीट पे लड़े थे, 19 में 6+1 पे लड़े थे, तो स्वाभाविक रूप है कि मेरा उतना हिस्सा बनता है।
छह सीटों पर दावेदारी है लोकसभा में, लड़ेंगे छह सीटों पर।
एकदम एकदम है, एकदम लड़ेंगे। 6 सीट पे नहीं लड़ेंगे, 40 सीट पे लड़ेंगे। मैं पुनः आपको बता देता हूं, 6 सीट तो मेरी पार्टी लड़ेगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि चालीसों सीट पे लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के कार्यकर्ता मजबूती से लड़ेंगे। और वहां ये नहीं कि गठबंधन लड़ रहा है, वहां मेरे कार्यकर्ता ऐसे लड़ेंगे कि हाँ मेरी पार्टी लड़ रही है और कितना वोटों से जिताने में काम करेंगे, सबसे आगे रह करके, सब दल से आगे रह करके।
अच्छा, अटकलों का बाजार गर्म है। दो तारीख को पीएम मोदी आए थे, बेगूसराय में चिराग पासवान नहीं थे, औरंगाबाद में चिराग पासवान नहीं थे, क्यों नहीं थे? पशुपति पारस भी थे, प्रिंस राज भी थे, चिराग पासवान क्यों नहीं थे?
नहीं नहीं, ठीक है, ठीक है, वो थे, हम नहीं कह रहे हैं। देखिए, पॉलिटिकल कार्यक्रम वो नहीं था मंच, आ, वो एक योजनाओं का शिलान्यास का कार्यक्रम था, सरकारी कार्यक्रम था और निश्चित रूप से हमको भी पता चला इधर कि बेगूसराय में हमारे नेता आमंत्रित थे, लेकिन पहले से कुछ कार्यक्रम ऐसा था जिसमें हो सकता है उनका स्वास्थ्य क्या की है, अब हमको इतना कंफर्म नहीं है, नहीं आ पाए।
लेकिन चिराग पासवान के एक पोस्टर की लगा हुआ लगा हुआ है कि वो जा सकते थे, ऐसा अटकलों का था बे, बेगूसराय में
कयास कयास लगा था, लेकिन हो सकता है कि लेट से खबर गई हो, हो सकता है कि क्या खबर, ये सब अभी अब तो इसका जवाब या तो बुलाने वाला बताएगा और नहीं तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बताएंगे।
पहले से। अच्छा, छह तारीख को
लेकिन मैं इतना जानता हूं कि एनडीए एकजुट है, आ कहीं किसी प्रकार का मतलब आप लोग घबराने की आवश्यकता नहीं है, कोई मतभेद मनभेद कुछ कुछ कोई भेद नहीं है, आपको क्लियर हो जाएगा दो चार दिन के अंदर।
एकजुट हैं आप, मतभेद नहीं? नहीं, कई जगह खबरें भी चल रही है कि चिराग पासवान नाराज है सीट शेयरिंग को लेकर,
देखिए, खबरों पे तो हम सबकी सबके मुंह पे ताला हम नहीं लगा सकते हैं। कयास लगाना आप लगाएं या लोग लगावें, उस पर नहीं जाना चाहते हैं। मैं अंदरूनी बात जानता हूं कि कोई इस प्रकार की उसमें दिक्कत नहीं है, सब कुछ बहुत बढ़िया से हो जाए, एकदम टोटल एकजुट है और 40 की 40 सीट जीतने के में लगा हुआ है।
एनडीए एकजुट है। अच्छा अच्छा, कई लोग चिराग पासवान को ऑफर दे रहे हैं, आ जाइए महागठबंधन के साथ। Tejashwi Yadav के कई विधायक, आरजेडी के विधायक अमर पासवान खुला कह रहे हैं कि आ जाइए, बड़े भाई हैं, आ जाइए यहाँ पर, नीतीश कुमार के साथ अच्छा नहीं लगेगा। वहीं कांग्रेस भी ऑफर दे रही है आप लोगों को,
देखिए, हम स्वागत करते हैं, कांग्रेस को भी ऑफर दे रहा है, आरजेडी को भी स्वागत करते हैं। देखिए, इससे सिद्ध होता है कि चिराग पासवान की ताकत, चिराग पासवान ने जो मेहनत किया है, चिराग पासवान के विजन में जो लोगों बिहार ने जो अपनी मुहर लगाई है, इससे ये सिद्ध होता है। इसलिए मैं कहता हूं कि आज चिराग पासवान में एक बा, बात तो है ही है ना कि कैसे पलायन से मुक्ति मिले, कैसे रोज, बेरोजगारों को, नौजवानों को रोजगार मिले, कैसे शिक्षा स्वास्थ्य व्यवस्था दुरुस्त हो, कैसे किसानों को यहाँ पर सम्मान मिले, बहुत सारा विजन है, कैसे बिहार सर्वश्रेष्ठ राज्य का दर्जा प्राप्त करे। तो इस मुहिम में जो चिराग पासवान घर घर निकले थे, हर प्रखंड, हर अनुमंडल, हर जिला में गए थे और हमारे कार्यकर्ता जो लगे हैं बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट को घर घर पहुंचाने में, तो निश्चित रूप से इसका परिणाम है कि आज सभी पार्टियों ने हमको ऑफर दिया है, तो हम इसको बुरा नहीं मानते हैं।
धन्यवाद देते।
हाँ, धन्यवाद देते हैं, हम आरजेडी को भी धन्यवाद देते हैं, कांग्रेस को भी धन्यवाद देते हैं।
अच्छा, कल आरजेडी ने एक बड़ी रैली की थी, लाखों लोग आए थे, दावा किया जा रहा है गांधी मैदान भरने का दावा किया जा रहा है, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, सब पार्टी का अपना अधिकार होता है, लोकतंत्र की यही एक खूबसूरती है। सब दल को अधिकार है और चुनाव के जब नज़दीक आता है तो बेसिकली ये होता ही रहता है। तो उनका अधिकार था, उन्होंने कार्यक्रम अपना एक बड़ा कार्यक्रम किया, छोटा कार्यक्रम का इस पर मुहर आप लोग लगाएंगे, लाल लाल दिख रहा था, हरा हरा दिख रहा था कि नहीं दिख रहा था, ये तो आप बताएंगे, लेकिन सबका अधिकार है कार्यक्रम करने का और निश्चित रूप से उनका भी अधिकार है, उन्होंने किया।
अच्छा, कहा जा रहा है कि चिराग पासवान 6 तारीख को आएंगे कि नहीं आएंगे? बेतिया में कार्यक्रम है पीएम मोदी का।
देखिए, बेतिया में कार्यक्रम है, अब छः तारीख को इनविटेशन यहाँ पर गया है कि नहीं गया अभी नहीं पता है। अगर इनविटेशन मिलेगा तो चिराग पासवान जी जरूर आएंगे।
कहा जा रहा है कि पीएम मोदी खुद लेकर भी पहुंच सकते हैं चिराग को,
अरे नहीं भाई, देखिए ये नहीं, प्रधानमंत्री मोदी से उनका व्यक्तिगत रिश्ता है। और देखिए हनुमान आप लोग बोले हैं, देखिए बुरे दिन में मेरे प्रधानमंत्री मोदी का बहुत बड़ा हमारे नेता पर हाथ रहा है।
हनुमान कहे जाते हैं।
तो हमारे नेता उस दिनों को याद करते हैं जिस समय उनके पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान आईसीयू में जीवन और मृत्यु से संघर्ष कर रहे थे। लगातार प्रधानमंत्री ने एक पिता के रोल में आकर के, एक गार्जियन के रोल में आकर के निरंतरता पूर्वक पर प्रतिदिन डॉक्टर से और हमारे आदरणीय नेता चिराग पासवान से उनके स्वास्थ्य की लंबी चर्चा करते थे, कैसे ठीक हों, कैसे डेवलपमेंट के बारे में हर चीज़ जानते थे। तो स्वाभाविक रूप से वो अटूट रिश्ता मरते दम तक रहेगा कि बुरे दिन में कोई काम आए तो उसका रिश्ता दूसरा एक अटूट रिश्ता बनता था। रही बात प्रधानमंत्री की, तो प्रधानमंत्री तो हमारे नेता शुरू से उनकी नीतियों की तारीफ करते हैं, उनका जो कार्य काम करने की शैली है उसकी तारीफ करते हैं, जो आज विश्व गुरु बनने की पटल पे जा रहा है, तो निश्चित रूप से प्रधानमंत्री जी का योगदान है। अब पुनः तीसरी बार प्रधानमंत्री जी का जो नारा है चार सौ पार, उसमें एकदम लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास और चिराग पासवान मजबूती से चार सौ पार करने में लगे हुए हैं, लगे रहेंगे।
अच्छा, आपकी पार्टी जिन सीटों पर लड़ने का दावा कर रही है उन सीटों पर क्या तैयारी है?
हमारी पार्टी, हम देखिए यही इसी बात को बोल रहे हैं, पिछले लगभग दो साल से हमारे एक एक कार्यकर्ता लगातार चालीस सीट पे प्रत्येक पंचायत के प्रत्येक बूथ पे अपनी कमेटी बना दी गई है। और वो भी ऐसी उसी कमेटी ने अभी संकल्प यात्रा हम लोगों ने किया था जिसका समापन हाजीपुर में हुआ था। आप एकदम हमारे सब जगह कार्यकर्ता और टोटल सब लोग मोबाइल से जुड़े हुए हैं, कनेक्टिंग हैं, सोशल मीडिया से जुड़े हुए हैं और निरंतरता में हम लोग काम कर रहे हैं। तो इसलिए हम लोग को चुनाव की तैयारी नहीं करना है, हम लोग चुनाव के मोड में रहते हैं। आ, कल घोषणा आचार संहिता लगेगा, हम लोग हमारे कार्यकर्ता जमीन पर उतर जाएंगे।
कितने लोग जुटेंगे 10 तारीख को?
देखिए अब कार्यक्रम में हम नहीं कह सकते कितने लोग जुटेंगे, जितना बड़ा फील्ड है उसके पाँच गुना लोग तो रहेंगे, इतना तो मैं जानता हूँ।
ठीक, अंतिम सवाल, हाजीपुर लड़ेंगे ना?
हाजीपुर कितनी बार मेरे नेता बोल चुके हैं, हाजीपुर मेरा है, मेरा था, मेरा है, मेरा रहेगा।
तो आपने सुना कि क्या कुछ कहा है राजू तिवारी जी हैं, साफ साफ कह रहे हैं 10 तारीख को चिराग पासवान बड़ा ऐलान कर सकते हैं। वहीं इन्होंने ये भी कहा कि 6 तारीख को जो पीएम मोदी की बेतिया में सभा है उसको लेकर भी इनका साफ साफ कहना है इनविटेशन मिलेगा तो जरूर चिराग पासवान जाएंगे। वहीं हाजीपुर मेरा है, मेरा रहेगा और हमारी पार्टी लड़ेगी। तो बने रहिए live cities के साथ।